Hello friends, welcome back my YouTube channel. कैसे हो आप? आई होप आप अच्छे ही होंगे। आज हम लगाने वाले हैं kurti के चाक पर लेस। पाइपिंग लगाए या फिर लेस लगाए, हम कुछ भी लगा सकते हैं, लेकिन दोनों हम इसी तरीके से लगाएँगे। बहुत ही सिंपल तरीके से लगाएँगे और सिर्फ एक सिलाई से, गुम सिलाई से ही हम यह चाक तैयार करेंगे। चलो लगाना स्टार्ट करते हैं, मैं बताती हूँ कि कैसे लगाएँगे। वीडियो शुरू होने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जितना हमें यहाँ पर कपड़ा छोड़ना है ना, हम यहाँ पर लगभग एक इंच एक इंच यहाँ पर साइड में थोड़ा थोड़ा सा कपड़ा छोड़ देंगे फोल्ड करने के लिए, ठीक है। जैसे हम पाइपिंग लगाएँगे उसके बाद फोल्ड करेंगे, वो हम छोड़ देंगे। ये लगाएँगे हम पतले वाले लेस, ये जो कॉटन वाले लेस आती है वो वाली, ऐसे हम इसको रखेंगे उल्टी साइड। ये देखो ऐसे ऐसे हम यहाँ पर उल्टी साइड रखेंगे और फिर लगाएँगे हम एक सिलाई। देखो ये उल्टी साइड, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, थोड़ा सा मार्जिन छोड़ते हुए यहाँ पर थोड़ा सा हम एक्स्ट्रा ले लेंगे इसको यहाँ पर, और फिर सिलाई लगाएँगे। देखो बिल्कुल सीधी सिलाई लगानी है, यहाँ पर कोई भी कुछ भी अलग नहीं करना, बस यहाँ पर आपको सीधी सिलाई लगानी है चाक तक। जहाँ पर हमारी kurti के चाक होंगे नहीं, वहाँ तक हमें बिल्कुल सीधी सिलाई लगानी है। और ऐसे ही हम कोई भी पाइपिंग लगाते हैं kurti पर, कैसी भी पाइपिंग लगाएँगे उस पर भी हम ऐसे ही सिलाई लगाते हैं। जैसे हम पाइपिंग लगाते हैं ऐसे ही मैं यहाँ पर लेस लगा रही हूँ। देखो बिल्कुल सीधी सीधी लगाई है। अगर आप बिगनर है तो तब भी आप इसको आसानी से लगा सकते हो। अगर आप से यह बिल्कुल सीधी नहीं लग रही है तो आप क्या करिए, सीधा निशान लगा लीजिए, उसके ऊपर रखकर आप सिलाई लगा सकते हैं। उससे क्या होगा, अगर आप बिगनर है तो सफाई भी बहुत अच्छी आएगी हाथों में, बिल्कुल साफ सिलाई आती है, बहुत अच्छी तरीके से सिलाई इसमें आएगी अगर हम पहले निशान लगा लेंगे और उसके बाद सिलाई लगा लेंगे। अगर आपको सिलाई आती है तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, फिर तो फिर तो फटाफट से सिलाई लग जाएगी सीधी, ठीक है। यहाँ पर चाक से थोड़ा ऊपर छोड़ते हुए हम यहाँ पर देखो चाक से थोड़ा ऊपर छोड़ते हुए हम कर लेंगे लेस की कटिंग। फिर इसको क्या करेंगे, हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। देखो यहाँ पर अंदर की तरफ हम फोल्ड करेंगे, फिर हम सीधी सिलाई लगाएंगे यहाँ ऐसे, बिल्कुल सीधी सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर यहाँ पर भी कुछ नहीं करना, उसी के ऊपर जो मैंने पहले सिलाई लगाई थी ना, यहाँ पर उसी के ऊपर ही हम ऐसे कपड़ा फोल्ड करके जो मेरा फैब्रिक बचा हुआ था, मैंने थोड़ा मार्जिन ज़्यादा लिया था ना, उसके ऊपर ही हम सिलाई लगाएंगे। इसको क्या करेंगे, ऐसे सीधा करेंगे यहाँ से। और जो ये मैंने लेस ली थी ना थोड़ी सी ज़्यादा, इसको हम अंदर की साइड ऐसे मोड़ लेंगे। इससे क्या होगा, किसी किसी लेस में आना ऐसे धागे निकलते रहती है, जैसे थोड़े थोड़े से धागे निकलते साइड से छोटे छोटे, वो नहीं निकलेंगे। हम थोड़ा सा अंदर की तरफ ही इसको मोड़ लेंगे और इसको सीधा करके फिर सीधी सिलाई लगाएंगे।
यहाँ पर। बिल्कुल इजी तरीके से लगती है सिलाई, कोई इसमें ज़्यादा झंझट नहीं है कि हम कैसे लगाए। जैसे बिगनर होते हैं वो सोचते रहते हैं कि हम पाइपिंग इसमें कैसे लगाए, सूट में हमें पाइपिंग लगानी नहीं आती। तो ऐसा कुछ नहीं होता, अगर हम थोड़ी सी कोशिश करेंगे तो पाइपिंग हमारी बहुत अच्छे तरीके से लगेगी और ज़्यादा इसमें कुछ भी तामझाम नहीं है, बिगनर भी इसको आसानी से लगा सकते हैं। ऐसे ही हमने इसको सीधा किया और फिर हमने एक सीधी सिलाई लगा ली। सिर्फ एक सीधी सिलाई ही लगानी है, उसी से हमारी पाइपिंग लग जाएगी या फिर लेस लग जाएगी। हम लेस लगाना चाहती है, पाइपिंग लगाना चाहते हैं, कुछ भी लगाना चाहती है, आसानी से लग जाती है। देखो यहाँ पर चाक तक, और देखो कितनी इसमें सफाई आई है। अगर आप पीछे यहाँ पर देखो, मैं आपको दिखा देती हूँ पास से कितनी सफाई से मेरी ये लेस लगी है। आप पाइपिंग या लेस आराम से ऐसे ही लगा सकते हो। बैक साइड भी आप अगर यहाँ पर तुरपाई करना चाहते हो यहाँ पर तो तुरपाई कर सकते हो, अगर नहीं तुरपाई करना चाहते तो आप यहाँ पर एक सीधी सिलाई और लगा सकते हो, एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए, ठीक है। एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए यहाँ पर एक सिलाई और सीधी लगा सकते हो, तो आपको तुरपाई करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए।